भारत की आबादी का सत्तर प्रतिशत गाँव में बसता है। अधिकतर लोगों की आय का सोर्स कृषि है। पिछले वर्षों में कृषि क्षेत्र में काफी तरक्की हुई है। तरक्की से मतलब उत्पादन तो बढ़ा है, लेकिन किसान की आय बढ़ने के बजाय घटी है। किसान यूनियन इसी कारण आन्दोलित था। आंदोलन का कोई नतीजा नहीं निकल पाया। थोड़ा पीछे इतिहास में जाकर देखें तो हिंदुस्तान गुलामी के बाद भी अगर जिंदा रहा तो उसकी एकमात्र वजह हमारा सुदृढ़ कृषि क्षेत्र ही था। आज सरकारें इस बात को नहीं समझ रही, विकास के नाम शहरी क्षेत्रों पर ही ध्यान दिया जा रहा है। गांव व कृषि क्षेत्र की अवहेलना कर दी गई है। नतीजतन किसान घाटे की खेती कर रहा है। किसान आंदोलन में msp की मांग उठी थी, जिस पर सरकार कॉरपोरेट घरानों के दबाव में इसे लागू करने की स्थिति में नहीं है। पश्चिमी नकल कर विकास नहीं हो सकता, इससे सिर्फ विध्वंस होगा। हमें कृषि आधारित विकास की नींव रखनी होगी। जब सत्तर प्रतिशत गांवों का विकास होगा तभी पूरे भारत का विकास होगा। मौर्य काल में हमारी जीडीपी 40 पॉइंट से ऊपर थी, कारण था हमारे ग्रामीण क्षेत्र का संपूर्ण विकास। किसानों की msp की मांग सर्वथा उचित है, लेकिन इसे प्राप्त करने के लिए आंदोलन की जरूरत ही नहीं है।
है वो पुराना वैदिक टाइप का तरीका है। हम दूध को पहले पूरे दूध का हम कर्ड बनाते हैं और फिर उसको बिलोते हैं।
सरकार से किसी प्रकार की कोई मांग करने की आवश्यकता भी नहीं है। अपने क्षेत्र में कृषि उत्पादन की डिमांड व सप्लाई के हिसाब से उतना प्रोडक्शन करें।
जब ऊपर से उसका मक्खन निकल जाता है, फिर उस मक्खन को हम गरम करते हैं और गरम करने के बाद हम उसको इस तरीके से पैकिंग करते हैं।
जितनी क्षेत्र की डिमांड हो, सुनने में ये मुश्किल लगता है, लेकिन बुवाई का रकबा 30% कम रख ऐसा आसानी से किया जा सकता है।
ये पैकिंग अगर आप देखेंगे बहुत अच्छी तरह से की गई है। ये सारे किसान लोगों के लिए मैं बोल दूँ कि अगर आप जितने अच्छे से पैकिंग करेंगे, उतना अट्रैक्टिव बनाएंगे, तो उतने ही ज़्यादा आप कस्टमर्स अपने लिए बना सकते हैं, उतने ही कस्टमर्स आपसे जुड़ेंगे।
इस 30 प्रतिशत खेत में कैश क्रॉप बुवाई करनी चाहिए। कहने का मतलब है कि डिमांड अधिक व सप्लाई कुछ कम रखनी चाहिए। अगर ऐसा हो जाए तो किसान सरकार से भीख नहीं मांगेगा, बल्कि खुद सरकार किसान के पास दौड़ी आएगी, दाम भी अच्छे मिलेंगे।
पैकिंग करना है।
हमें ग्राम केंद्रित इकोनॉमी की जरूरत है, न कि शहर केंद्रित। अब वो ही सरकार सामने आएगी जो गांव की बात करेगी, तभी भारत की जीडीपी 15 प्रतिशत के लगभग होगी, तभी भारत विकसित राष्ट्र बन पाएगा।
होते हैं उसके। अगर आप इस घी को देखेंगे तो।
अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करना न भूलें, सब्सक्राइब कर दें व साथ में लगी घंटी अवश्य दबाएं।